बिहार में अगर आप लोग d.El.Ed करना चाहते हैं, यानी d.El.Ed का दो साल का डिग्री लेना चाहते हैं, तो आप लोग के लिए बहुत कम समय बचा हुआ है, यानी कि एक से दो दिन मात्र है फॉर्म अप्लाई होने में। आइए सब चीज आपको बताते हैं कि कैसे आप कर सकते हैं और कितने एज के आप होना चाहिए, क्या आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए, सब चीज हम डिटेल में बताएंगे और आप लोग को हम d.El.Ed भी करवा देंगे।
इसमें कहा गया कि एग्जाम लेंगे। और एक बहुत बड़ा अपडेट आपको हम बताते हैं, इसमें क्या कहा गया है कि अगर विद्यार्थी बहुत ज्यादा फॉर्म भरता है, मतलब कि d.El.Ed बहुत सारे लोग करना चाहते हैं सिलेबस पर, उसी के अनुसार आप लोग को यहाँ पे प्राइवेट या सरकारी कॉलेज मिलेगा, तो इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है।
तो
जिसको सरकारी चाहिए अभी से मेहनत करना शुरू कर दीजिए, अभी से मेहनत करना शुरू कर दीजिए अगर सरकारी चाहिए तो, और प्राइवेट चाहिए तब भी करना है मेहनत, लेकिन थोड़ा सा कम करिएगा, प्राइवेट आसानी से मिल जाएगा। और कहेंगे कैसे मेहनत करें, तो आपकी नमस्कार दोस्तों, Anand Study Online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो बिहार में एक नया फॉर्म निकल रहा है जो कि bihar D.El.Ed के नाम से होगा। ये एक तरह का प्रोफेशनल कोर्स है जो कि अगर आप लोग कर लेते हैं तो आप लोग वन टू फाइव का शिक्षक बनने के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो इंटर के बाद ये आप कर सकते हैं। अगर इसके बाद आप ग्रेजुएशन भी कर लेते हैं तो आप सिक्स टू एट के टीचर बनने के लिए भी एलिजिबल हो जाएंगे। और आइए हम लोग जानते हैं कि bihar D.El.Ed का फॉर्म कौन कौन भर सकता है, कहां कहां से अप्लाई कर सकता है, आप अपेयरिंग में है तो भर पाएंगे कि नहीं, ट्वेल्थ पास कर लिए कितना परसेंटेज होना चाहिए, ये सब चीज आपको बताने वाले हैं। बस इस वीडियो को देखिए और लाइक शेयर सब्सक्राइब, ये तीन चीज आपके पास है, जरूर इसको कर दीजिए, ठीक है। आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं। Bihar D.El.Ed इतना फेमस क्यों होते जा रहा है? क्योंकि हम लोग और इसको बहुत ज्यादा फेमस कर रहे हैं। यानी कि पहले भी ये डिग्री हो रहा था, ऐसा नहीं कि ये नया नया डिग्री निकला है bihar D.El.Ed का, चाहे आप बीएड कर रहे हैं, बहुत नया डिग्री है, कोई करेगा तभी उसको नौकरी मिलेगा। पहले से भी ये सब प्रथा था, लेकिन अब जाके फेमस हो गया है बहुत ज्यादा और लोग चाह रहे हैं करना, d.El.Ed करें कि बीएड करें। क्यों करें? क्योंकि इसके बाद नौकरी थोड़ा सा आसान और ब्रांड वाला नौकरी मिल रहा है। ब्रांड यानी कि टीचर ही आजकल ब्रांड होते जा रहा है। यहाँ पे आप जो जॉब लेंगे वो अच्छा खासा सैलरी के साथ आपको जॉब मिलेगा, इसलिए लोग चाह रहे हैं d.El.Ed करें। लड़की तो और ज्यादा चाह रही है क्योंकि लड़कियों के लिए और ज्यादा आसान हो चुका है। तो यही सब चीज आपको बताएंगे। आइए बढ़ते हैं, क्या इंफॉर्मेशन है, क्या ऑथेंटिक है और कैसे आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या जरूरत होगा, ठीक है। Bihar D.El.Ed अगर आप कर लेते हैं तो आप वन टू फाइव का शिक्षक आसानी से बन पाएंगे, सरकारी शिक्षक आप लोग बन पाएंगे वन टू फाइव का। लेकिन ये जो फॉर्म आप अप्लाई कर पाएंगे वो आप इंटर के बाद, यानी कि अगर आप ट्वेल्थ पास कर लिए हैं ना, तब आप लोग bihar D.El.Ed का फॉर्म जो है भर सकते हैं, इसका Entrance Exam दे सकते हैं और किसी सरकारी या प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। ट्वेल्थ पास कर लिए हैं तब। अब कोई लोग होंगे बोलेंगे मैट्रिक किए हुए हैं, ट्वेल्थ फर्स्ट ईयर में है, तब भरेंगे कि नहीं? तो आप अगर अपेयरिंग में है, ट्वेल्थ अपेयरिंग में यानी दो हज़ार चौबीस में आप ट्वेल्थ देने वाले हैं फाइनल, तो आप भी डाल सकते हैं। ये बहुत बड़ा बात आपको सबको नहीं बताएगा और आपको पता भी नहीं, आप भी डाल सकते हैं, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं। आप अगर करना चाहते हैं तो अभी से कर सकते हैं। यानी कि अपेयरिंग में अगर आप हैं फिर भी आप bihar D.El.Ed का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और डिग्री ले सकते हैं, ठीक है। तो ट्वेल्थ पास आपका होना जरूरी है या अपेयरिंग में है तब भी जरूरी है, आप इसको भर सकते हैं। तो वन टू फाइव का टीचर बन पाएंगे अगर आप d.El.Ed का कोर्स कर लेते हैं तो, और d.El.Ed का कोर्स कर लिए, इसके बाद आप अगर ग्रेजुएशन कर लेते हैं, साथ में नहीं, साथ में मत करिएगा, अगर इसके बाद आप ग्रेजुएशन पास कर लेते हैं तो सिक्स टू एट का भी आप शिक्षक बन सकते हैं, इसके लिए भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सीटेट एस्टेट क्वालिफाई होना पड़ेगा।
कर सकते हैं। मतलब d.El.Ed के बाद वन टू एट तक का दरवाजा खुल जाता है अगर आप ग्रेजुएशन कर लेते हैं तब। तो ये ध्यान रखिएगा, अच्छा ये आपका कोर्स हो जाएगा जो कि आप लोग 2024 में कर सकते हैं, दो साल का ये कोर्स हो जाएगा, ठीक है। आप बात करेंगे कैसे करें, फॉर्म अप्लाई होना 10 जनवरी से शुरू हो रहा है, इसीलिए आपको बोले कि बहुत कम समय बचा हुआ है। आप सोचते रह जाइएगा फॉर्म अप्लाई का इतना कम समय दिया गया, मात्र 15 दिन दिया गया। 10 तारीख से लेकर के आप यहाँ पे देखेंगे 10 तारीख से लेकर के 25 तारीख तक ही समय दिया गया है, मतलब 10 जनवरी से 25 जनवरी के अंदर में आपको d.El.Ed का फॉर्म अप्लाई करना है और आप उसके बाद इसका Entrance Exam आपका लिया जाएगा, उसके लिए एडमिट कार्ड आपको दिया जाएगा, ठीक है। ये करना है 2024 में, तो ध्यान रखिएगा इस डेट को 10 जनवरी से 25 जनवरी। और इसका सब चीज दे दिया गया है, यानी कि अभी ही इसका पूरा समझिए कैलेंडर ही निकाल दिया गया है, पूरा शेड्यूल कर दिया गया है इसका, आपको फॉर्म भरने का तिथि को, आपका एग्जाम होने का तिथि को, आंसर की को, आपका रिजल्ट को, सब चीज का डेट दे दिया गया है। कुछ ऊपर नीचे तो हो ही जाएगा, लेकिन फिर भी एक संभावित डेट आप लोग को मिल गया है। जैसे कि एग्जाम अगर आप देखेंगे तो 6 मार्च से लेकर के 12 मार्च के बीच में कहा गया कि एग्जाम लेंगे। और एक बहुत बड़ा अपडेट आपको हम बताते हैं, इसमें क्या कहा गया है कि अगर विद्यार्थी बहुत ज्यादा फॉर्म भरता है, मतलब कि d.El.Ed बहुत सारे लोग करना चाहते हैं, तो हम एक से दो पाली या उससे अधिक में भी एग्जाम लेंगे। ऐसा पहले नहीं होता था, क्योंकि अब सरकार को भी लग रहा है, यानी प्राइवेट कॉलेज सरकारी कॉलेज को भी लग रहा है कि लड़के अब ज्यादा आने वाले हैं, तो इसका Entrance Exam एक दिन या दो दिन या तीन दिन तक भी चल सकता है। इसलिए संभावित डेट जो दिया गया है वो 6 मार्च से लेकर के 12 मार्च तक का दिया गया है। अगर ज्यादा लोग फॉर्म भरेंगे तो ज्यादा दिन एग्जाम, यानी फर्स्ट शिफ्ट में, सेकंड शिफ्ट में, फिर कल होकर फर्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट में, ऐसे करके एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन अलग अलग होगा, वो क्वेश्चन किस सिलेबस पर होगा वो भी समझेंगे हम लोग। अगर आप लोग का क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास या अपरिंग में भर सकते हैं। ओबीसी जनरल, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इस मार्क्स को, ओबीसी है, जनरल है या ईडब्ल्यूएस है, तो आपको 50% नंबर कम से कम इंटर में होना चाहिए, तब जाकर के आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ट्वेल्थ में 50% या इससे ज्यादा होना आप लोग का जरूरी है। अगर आप एस सी एस टी से है तो 45% भी अगर आपका है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ये डिग्री आपको मिल सकता है। ये हो गया आपका कुछ बेसिक मतलब क्वालिफिकेशन। और यहाँ पे देख सकते हैं आप, मिनिमम आपका 17 साल अगर उम्र हो गया, 17 साल आपका पूरा हो गया, तो आप इस एज के लिए आप एलिजिबल हो गए हैं, फॉर्म भर सकते हैं, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगा। यानी कि आप 17 साल से प्लस में है, भर सकते हैं। ज्यादा का चर्चा यहाँ पे नहीं किया गया कि 35 साल के हैं, 20 साल के हैं, 25 साल के हैं तो भरेंगे नहीं, सब भर सकते हैं। 17 साल हो गया भर सकते हैं, अगर आप में ये सब चीज क्वालिफाई हो रहा है तो। अब बहुत सारे लोगों ने इंटर भी कर लिए होंगे, ग्रेजुएशन भी कर लिए होंगे, वो पूछ रहे होंगे कि हम भर सकते हैं d.El.Ed की नहीं। बिल्कुल आप लोग भर सकते हैं, कहाँ कोई दिक्कत होगा, क्योंकि आप इंटर तो कर ही लिए है ना, अगर इतना मार्क्स है तो आप आराम से भर पाएंगे। ये जो आप लोग अकाउंट होगा ये एक एक दो हज़ार चौबीस यानी कि 1 जनवरी 2024 से अकाउंट किया जाएगा। फॉर्म फी कितना होने वाला, 960 रुपये। आपको पता है बिहार में किसी भी फॉर्म का फी बहुत ज्यादा होता है, 960 रुपये आप लोग को लगेगा बिहार में d.El.Ed करने के लिए। और कुछ लोग पूछ रहे थे कि हम अदर स्टेट से हैं तो क्या बिहार में d.El.Ed कर सकते हैं? आप कहीं भी कर सकते हैं, बिहार से ही नहीं, झारखंड से भी कर सकते हैं, एमपी से भी कर सकते हैं, छत्तीसगढ़ से भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको सीटेट या स्टेट क्वालिफाई होना होगा, तब आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो आप बिहार से यूपी वाले हैं तो बिहार में भी आप d.el.ed कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये कोर्स है, ये आपका डिग्री है, है ना, ये डिग्री आप हासिल कर सकते हैं दो साल का कोर्स का, ठीक है, कहीं से भी कर सकते हैं। तो जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी का नौ सौ साठ रुपया लगने वाला है, एससी एसटी वालों के लिए थोड़ा सा छूट है दो सौ रुपया का, सात सौ साठ रुपया लगने वाला है। यहाँ पे फॉर्म फी, जो फॉर्म निकलेगा ना दस जनवरी से लेकर पच्चीस जनवरी तक, उसको भरने के लिए आपको इतना फी लगेगा। और इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, यानी कि क्या क्या होगा फॉर्म भरने के बाद, तो सबसे पहला काम तो फॉर्म ही भरवाया जाएगा आपसे। ये फॉर्म भरवाया जाएगा आपका कम से कम पंद्रह दिन, पंद्रह दिन चलने के बाद आप लोग का एडमिट कार्ड आएगा कुछ दिन बाद, जो कि आपको बताया कि शेड्यूल जो है पूरा इसका एग्जाम का, आंसर की का, आपका रिजल्ट का, उसी समय में आपका क्या होगा कि एडमिट कार्ड आएगा, उसको Entrance Exam लिया जाएगा, यानी कि प्रवेश परीक्षा इस सिलेबस पर लिया जाएगा। उसके बाद काउंसलिंग का प्रक्रिया शुरू किया जाएगा। यहाँ पे आप लोग को प्राइवेट कॉलेज या सरकारी कॉलेज मिल सकता है। कितना नंबर आप अपने Entrance Exam में लाते हैं इस सिलेबस पर, उसी के अनुसार आप लोग को यहाँ पे प्राइवेट या सरकारी कॉलेज मिलेगा, तो इसका ध्यान रखिएगा, ठीक है। जिसको सरकारी चाहिए अभी से मेहनत करना शुरू कर दीजिए, अभी से मेहनत करना शुरू कर दीजिए अगर सरकारी चाहिए तो। और प्राइवेट चाहिए तब भी करना है मेहनत, लेकिन थोड़ा सा कम करिएगा, प्राइवेट आसानी से मिल जाएगा। और कहेंगे कैसे मेहनत करें, तो आपके इस सिलेबस के लिए बुक निकाल दिया गया है Agrawal Examcart की तरफ से, स्टडी बुक। इसको पढ़ने के लिए आपको हम बोले हैं, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जहां से भी देख रहे हैं, अगर बिहार में बीएड करना या d.el.ed करना आप चाहते हैं तो आप लोग d.el.ed का स्पेशल बुक, संयुक्त प्रवेश परीक्षा का संपूर्ण स्टडी बुक, यानी कि पूरा इस सिलेबस पर निकाल दिया गया, इसको पढ़ना शुरू कर दीजिए अभी से। सरकारी कॉलेज चाहिए तो एक पन्ना पढ़िए, और प्राइवेट कॉलेज चाहिए तो आप आराम से भी छोड़ छोड़ के भी पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि प्राइवेट कॉलेज में थोड़ा कम नंबर भी रहेगा तो मिल जाएगा। सीट इसमें मिनिमम मतलब लिमिट होता है, तीस हजार से पैंतीस हजार सीट निकलता है इस फॉर्म के लिए, एडमिशन के लिए, तो लिमिट होता है। और बच्चे बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो कट ऑफ थोड़ा सा बढ़ेगा ही ना, सरकारी का भी बढ़ जाएगा और प्राइवेट का भी बढ़ जाएगा, थोड़ा सा पांच नंबर दस नंबर बढ़ ही जाएगा, ठीक है। आपका एक सौ बीस क्वेश्चन पूछा जाएगा उसमें से। तो ये बुक आप लोग पढ़िएगा तो अच्छा रहेगा, कॉन्सेप्ट पूरा रहेगा, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा। और भी बुक आपको बताने वाले हैं, सिर्फ एक बुक से नहीं। अगर सरकारी चाहते हैं और प्राइवेट अच्छा कॉलेज चाहते हैं, डिग्री में कोई अंतर नहीं होने वाला है, प्राइवेट से करिएगा सरकारी से करिएगा, डिग्री सेम है। तो और भी बुक आपके लिए आने वाला है, उसके बारे में भी आपको बताएंगे। प्रैक्टिस सेट भी हम निकलवा रहे हैं। तो ये स्टडी गाइड बुक है जहां पे आपको टोटल चीज दिया गया है, मॉक टेस्ट भी यहाँ पे मिल जाएगा आपको, नौ सौ पचास अध्याय महत्वपूर्ण प्रश्न भी हैं। ये Agrawal Examcart के तरफ, इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे दिए हैं, जिसको जरूरत है जरूर जाकर भी परचेज करें। ऑनलाइन दो तीन दिन में आपके घर पर पहुंचा दिया जाएगा। जरूर कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन में आप इसका लिंक देख सकते हैं, ऑनलाइन लिंक दे दिए हैं इस बुक को परचेज करने का, ठीक है। जरूर कर लीजिए जितने भी लोग d.el.ed करना चाहते हैं बिहार में। ये हो गया, काउंसलिंग होगा यहीं पे, प्राइवेट सरकारी आप लोग को मिलेगा। उसके बाद दो साल का ये कोर्स करना पड़ेगा आपको। जैसे ही आपको मिल गया प्राइवेट कॉलेज या सरकारी कॉलेज, दो साल तक आप फिक्स हो गए। अब प्राइवेट मिलेगा तो कॉलेज जाइए नहीं जाइए उतना फर्क नहीं पड़ता है, यानी कि मैनेज हो जाता है, ठीक है, उतना क्लास करने का जरूरत नहीं पड़ता है। सरकारी ले लीजिएगा तो आपको क्लास करने का जरूरत पड़ जाएगा, यानी सरकारी में क्या होता है, अटेंडेंस ज्यादा चाहिए, जाना पड़ेगा आपको, क्लास करना पड़ेगा, अपना अटेंडेंस दिखाना पड़ेगा। प्राइवेट में क्या होता है, पैसा ज्यादा लग जाता है, इसलिए क्लास वहां पे कम भी करते हैं, दिक्कत नहीं, डिग्री आपको मिल जाता है, एग्जाम देना पड़ता है। ऐसा नहीं कि बिना घर बैठे ही पूरा डिग्री दीजिए, एग्जाम देना पड़ेगा आपको, फर्स्ट सेमेस्टर का सेकंड सेमेस्टर का एग्जाम देना पड़ेगा, और कभी कभी जाना भी पड़ेगा, ठीक है, कभी कभी। सरकारी में तो रेगुलर सेवेंटी फाइव परसेंट प्लस, अब तो हंड्रेड परसेंट भी आपको हो सकता है कि जाना पड़े, ठीक है, के के पाठक का रूल है।
दो साल का कोर्स ये हो जाएगा। सिलेबस क्या होगा आपका, हिंदी या उर्दू से क्वेश्चन पूछा जाएगा, हिंदी से क्वेश्चन आएगा या उर्दू से, उर्दू से आएगा पच्चीस क्वेश्चन आपका, मैथ से पूछा जाएगा पच्चीस क्वेश्चन, जीके से आएगा बीस क्वेश्चन, जीके वही जो आप पढ़ते आते होंगे, कोई खास नहीं, जीएस जनरल साइंस वही, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी बीस क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाएगा, इंग्लिश से आपका बीस क्वेश्चन आने वाला, रीजनिंग से दस क्वेश्चन आने वाला। मतलब आप अगर देखिएगा ना इसके Entrance Exam को तो लगेगा ये अच्छा खासा सिलेबस हमको दे दिया है, मतलब इतना बड़ा सिलेबस सब कुछ तो ऐड कर दिया, हिंदी भी दे दिया, साथ में इंग्लिश भी दे दिया, आपका मैथ भी दे दिया, जीके जीएस सब दे दिया, रीजनिंग तक दे दिया, तो छोड़ा क्या। लेकिन कट ऑफ थोड़ा नॉर्मल ही जाएगा और क्वेश्चन बहुत आसान मिलेगा क्योंकि टेंथ लेवल का क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा। 120 क्वेश्चन रहेगा, दो घंटा तीस मिनट का समय मिलेगा। समय को बहुत अच्छा दिया गया, दो घंटा तीस मिनट का। निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा आपके एग्जाम में, ये बहुत खास बात है। क्वेश्चन हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगा और क्वेश्चन का लेवल टेंथ होगा। एक ही दिन आपका परीक्षा होगा, परीक्षा तीन चार दिन चलेगा लेकिन आपका बस एक ही शिफ्ट में परीक्षा खत्म हो जाएगा, है ना। ऐसा नहीं कि पीटी होगा, मेंस होगा, ये होगा, एक ही परीक्षा होगा, वन डे एग्जाम होगा। अब परीक्षा ज्यादा लोग फॉर्म भर देंगे, दो तीन दिन चल सकता है, चार दिन भी चल सकता है, लेकिन आपका परीक्षा एक ही दिन रहेगा। आप देकर के आइएगा, उसमें रिजल्ट घोषित किया जाएगा, उसमें आपका अब क्या आपको मिलता है, कैसा आप चॉइस डालेंगे फॉर्म भरते समय, प्राइवेट कॉलेज सरकारी कॉलेज का, वो सब हम बता देंगे कैसे क्या करना है। जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब लाइक शेयर कर देते हैं तो सब चीज ऑथेंटिक आपको बताते हैं। ऑनलाइन इसका एग्जाम होने वाला है, ऑनलाइन सीबीटी कंप्यूटर पे एग्जाम लिया जाएगा आप लोग का, bihar D.El.Ed के Entrance Exam का, ये भी ध्यान रखिएगा। दस तारीख से आप लोग तैयार हो जाएगा, ठीक है। फॉर्म अप्लाई का डेट दस जनवरी से शुरू हो रहा है। तो उम्मीद करते हैं आपको सब चीज बता दिए। डॉक्यूमेंट्स फॉर्म भरते समय ऐसे हम बताएंगे, लेकिन मैट्रिक और इंटर का प्रमाण पत्र अपने पास रखिएगा, क्योंकि जब आप फॉर्म भरेंगे उस समय में जरूरत पड़ेगा इसको देने के लिए। उससे सभी डाटा, मतलब मैट्रिक में जो आपका फादर्स का नेम दिया हुआ, मदर्स का नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ, वो सब ओरिजिनल डालना होगा आपको, ठीक है। डुप्लीकेट मतलब गलती मत डालिएगा। मिलेंगे फिर आपसे अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक या किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, तैयारी सबसे बेस्ट करते रहिए। अभी तक जुड़े रहने के लिए थैंक यू, जय हिंद।